JTC holidays private limited प्रस्तुत करता है Goa Bus Package. Package आठ रात और नौ दिन का है। package में शामिल स्थान हैं Goa Lonavala Mahabaleshwar और Imagica. Inclusions. Day one, bus Rajkot से सुबह सात बजे, अहमदाबाद से दोपहर एक बजे, वडोदरा से शाम चार बजे और सूरत से शाम सात बजे निकलेगी। डे टू, लोनावला में लायंस पॉइंट, सनसेट और रात में आसमान का नज़ारा यहाँ पॉपुलर है। पूरा क्षेत्र चट्टानों से बना है और हाल ही में टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए रॉक क्लाइंबिंग एक्टिविटी शुरू की गई है। भूशी डैम मुख्य रूप से पत्थर और ईंट से बना डैम है। लोनावला झील लोनावला के बाहरी इलाके में स्थित है और इंद्रायणी नदी से निकलती है। खंडाला पश्चिमी घाट में एक हिल स्टेशन है। यह सबसे पुराना वैक्स म्यूजियम है और भारत में प्रसिद्ध सेलिब्रिटी की मूर्तियों की संख्या के कारण सबसे प्रसिद्ध है। लोनावला में नाइट स्टे। डे थ्री, नाश्ता करने के बाद लोनावला से इमेजिका के लिए प्रस्थान। इमेजिका 130 एकड़ का थीम पार्क है। पार्क की डेली कैपेसिटी 15,000 विजिटर्स की है। आज तक पार्क में 5.2 मिलियन से अधिक विजिटर्स ने मुलाकात ली है। इसमें थीम, वाटर और स्नो पार्क हैं। रात की यात्रा। डे फोर, गोवा में आगमन। रिजॉर्ट में आराम। गोवा रिजॉर्ट में night stay. Day five, Goa में फोर्ट अगुआडा सेवनटीन्थ सेंचुरी का एक अच्छी तरह से संरक्षित पोर्चुगीज किला है, जिसमें एक लाइट हाउस भी है, जो भारत के गोवा में सिंकरिम बीच पर अरब सागर के दृश्य के साथ खड़ा है। सेंट फ्रांसिस चर्च एक तीर्थस्थल है और गोवा के सभी चर्चों और मठों का सबसे प्रतिष्ठित स्मारक भी है, जिसे यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में मान्यता दी है। गोवा में डॉल्फिन शो आपको एक यादगार अनुभव प्रदान करता है, जिसके साथ आप गोवा के आकर्षक पानी के माध्यम से इन प्यारे समुद्री जानवरों को देख सकते हैं। डांसिंग बोट क्रूज में डीजे, स्नैक्स और एक स्वादिष्ट लंच शामिल है। गोवा रिजॉर्ट में नाइट स्टे। डे सिक्स, गोवा में इस दिन गोवा के प्रमुख समुद्र तटों को कवर किया जाएगा। डोना पाउला बीच पंजिम के पास है। डोना पाउला सबसे लोकप्रिय टूरिस्ट प्लेस में से एक है। डोना पाउला बीच वाइसरॉय की बेटी डोना पाउला के बारे में अपनी प्रेम कहानी के लिए प्रसिद्ध है। Calangute beach king of beaches के रूप में लोकप्रिय है। गोवा का कलंगुट बीच दुनिया के टॉप टेन बाथिंग बीचेस में से एक है। गोवा की कैपिटल में स्थित पंजिम में मीरामार बीच राज्य का सबसे लंबा बीच है। पंजिम मार्केट उपलब्ध विदेशी और आधुनिक दोनों वस्तुओं का एक कॉम्बिनेशन है।
यह पंजिम में खरीदारी के लिए सबसे बड़े और सबसे अच्छे बाजारों में से एक है। रात की यात्रा, महाबलेश्वर के लिए प्रस्थान। डे सेवन, महाबलेश्वर में आगमन। Tiger spring point Arthur seat के पास है और वहां जंगली जानवर पानी पीने के लिए आते थे। ब्रिटिश राज के एक अधिकारी सर जेम्स मैल्कम की प्यारी बेटी केट के नाम पर इस पॉइंट को इको पॉइंट के रूप में भी जाना जाता है। एलिफेंट्स हेड पॉइंट, जिसे नीडल्स पॉइंट भी कहा जाता है, लॉडविक पॉइंट से परे पर्वत श्रृंखला के चरम छोर पर स्थित है। कैसल रॉक पॉइंट एक पहाड़ी की चोटी पर स्थित गंतव्य है जो आसपास की घाटी और चोटियों के मनोरम दृश्य प्रस्तुत करता है। भीला वाटरफॉल पंचगनी, महाराष्ट्र में एक मौसमी वाटरफॉल है जो केवल बारिश से सर्दियों तक पानी पिलाया जाता है। सिडनी पॉइंट ऊंचाई पर स्थित है जिसके कारण यहाँ से टेबल लैंड जैसे अन्य स्पॉट और अन्य व्यू पॉइंट स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। यह महागणपति मंदिर, जिसे ढोलिया गणपति के नाम से भी जाना जाता है, अपने बड़े आकार के कारण वाई में कृष्णा नदी के तट पर स्थित है। लोकप्रिय दर्शनीय स्थल, जहां से कृष्णा घाटी और धोम बांध के नज़ारे दिखाई देते हैं, साथ ही खेलने की जगह और खाने पीने की दुकानें भी हैं। मंकी पॉइंट महाबलेश्वर में सबसे लोकप्रिय पॉइंट में से एक है। यह पॉइंट एक साथ बैठे बंदरों के समान दिखता है। लोकप्रिय रूप से सुसाइड पॉइंट के रूप में जाना जाने वाला सावित्री पॉइंट एलिफिंस्टन पॉइंट और आर्थर सीट पॉइंट के बीच स्थित है। ओल्ड महाबलेश्वर, जिसे क्षेत्र महाबलेश्वर के नाम से भी जाना जाता है, महाबलेश्वर में एक ऐतिहासिक गांव है। आर्थर सीट पॉइंट 1340 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और गहरे सावित्री कंठ से घिरा हुआ है। महाबलेश्वर मार्केट। वेना झील महाबलेश्वर के पर्यटन आकर्षणों में से एक है जिसका निर्माण श्री अप्पा साहेब महाराज द्वारा किया गया था। महाबलेश्वर या पंचगिनी में रात्रि विश्राम। डे एट। मैप्रो गार्डन एक लोकप्रिय कैफे और मनोरम दृश्यों के साथ रंगीन फूलों और स्ट्रॉबेरी के पौधों का मैनिक्योर किया हुआ परिदृश्य है। टेबल लैंड एशिया का दूसरा सबसे ऊंचा प्लाटो है, जो सूर्यास्त और सूर्योदय के नज़ारों और घुड़सवारी के लिए एक लोकप्रिय स्थल है। महाबलेश्वर से प्रस्थान। देर रात सूरत और वडोदरा में आगमन। डे नाइन। घर वापस। JTC holidays private limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।